क्या ये एक B2B transaction है? क्या आपका business model B2C है? ये P2P क्या होता है या C2C क्या होता है? और ये नई Google B2G क्या है? ये terms जो है अक्सर आप management में, MBA में, या sales में, या किसी training में, या किसी seminar में, या किसी YouTube वीडियो पर सुनते हो. तो ये terms होते क्या है? इनके full form क्या है? इनका मतलब क्या होता है? इन्हें सही तरीके से use कैसे किया जाता है? इनके बारे में आज का वीडियो है. ये terms बड़े ही सरल है. इस वीडियो के अंत तक आप expert बन जाएंगे इन terms के बारे में. तो पहले एक छोटा सा काम मेरा कीजिए. चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिए. और फिर हम शुरू करते हैं कहानी B2B की. B2B क्या होता है? B का मतलब business. तो B2B, business to business. इसका full form हुआ business to business. अक्सर कोई भी transaction जो दो businesses के बीच में हो रहा है. उसे कहते हैं business to business. इसका एक example. अगर मैंने as a business अपनी company के लिए नौकरी.com का subscription खरीदा. जिससे की मैं candidates को ढूंड सकूँ job देने के लिए अपने यहाँ पे जो positions हैं उन्हें fill करने के लिए. तो ये transaction नौकरी.com एक business है. उसने मेरे business को, मेरी company को ये एक package बेचा. ये एक business to business transaction है. So B2B जो होता है जब भी दो businesses आपस में कोई transaction करते हैं उसे business to business कहते हैं. B2B transactions जो होते हैं उसके उपर मैंने एक पूरा वीडियो बनाया है कि B2B marketing कैसे की जाती है. उस वीडियो को आप ज़रूर देखेगा. डिस्क्रिप्शन में लिंक है और उपर आई बटम पर भी रखा है. Business to business transaction का मैं आपको और एक दो example देता हूँ. बड़े examples देता हूँ. जैसी कि मानिए OLA एक company है. ये company जो है cabs operate करती है. Cabs का एक marketplace चलाती है. तो OLA जब जाती है महिंद्र के पास. और महिंद्र को कहती है कि मुझे बहुत सारी गाडियों की जरुवत है. जो हमारे driver partners चलाएंगे. तो आप मुझसे 1000 गाड़ी का deal कीजिए. और एक अच्छे rate पर ये गाड़ी loan पर available करवाईए हमारे driver partner को. तो यहाँ पर OLA ने एक अजब बड़ी company, दूसरी बड़ी company महिंद्रा के साथ एक B2B deal किया. जिसके वज़े से उनके driver partners को एक अच्छी deal मिल गई और गाड़िया सस्ते में मिल गई. तो ये B2B का example है. इसी तरह B2B में बहुत बड़े transactions हो, enterprise transactions इसे कहते हैं. जहां 1000 करोड की deal होती है. जैसे की Infosys जाके कहता है किसी bank को, आपका पूरा bank चलाने के लिए software मैं बना कर दूँगा. तो ये software का जो sale होता है, वो एक enterprise sale होता है. या Infosys किसी विदेशी company के पास जाकर कहता है कि आपके लिए software मैं बनाऊंगा. तो वो एक enterprise sale होता है, वो भी B2B sales का एक प्रकार है. लेकिन बहुत बड़े deals, जब बहुत बड़े corporations, MNCs आपस में deal करते हैं, तो उसे कहते हैं enterprise sales. आप B2B तो समझ गए. तो ये B2C क्या होता है? बड़ा ही सरल है, business to consumer. business to consumer sale मतलब, जब कोई business, हम जैसे गरहाक को एक individual को कोई चीज बेचता है. बलाई वो jumbo king का वड़ापाओ हो, जो जाके आप as a B2C खरीद रहे हो, या फिर आप जाकर Allen Soli की कोई shirt खरीद रहे हो, तो वो shirt आप जो purchase कर रहे हो, या फिर shopper stop में जाके, या chroma में जाके, आपने अपने लिए अगर एक mobile phone खरीदा, या perfume खरीदा, तो वो भी एक B2C sale है. B2C में आप अक्सर देखेंगे कि बहुत जादा fancy जो है, visible marketing होती है, storefront अच्छे से बनाया जाता है, hospitality अच्छी होती है, तो उसमें end consumer जो बंदा अंदर जा रहा है कोई चीज खरीदने के लिए, उसे अच्छी feeling दी जाती है. अगर मैं अपने लिए amazon.com या flip card से भी कोई चीज खरीदता हूँ, तो वो भी एक B2C transaction है, जहां किसी business ने मुझे as a single consumer कोई चीज बेची. अब ये P2P या C2C क्या होता है, ये भी एक बहुती upcoming और बहुती बड़ा एक segment है, C2C मतलब consumer to consumer, P2P भी इसे कई बार कहा जाता है, जिसका मतलब होता है pure to pure, P-E-E-R, pure to pure. मतलब आपस में दो लोगों ने deal किया कोई platform या कोई एक जरिया यूज करके, जिसका एक example क्या है, Overlex और Quicker, यहां पर जाके आप कोई भी चीज जब बेचना चाहते है, उसका आप एक ad दे दीजिए, एक post कर दीजिए, और आपके और मेरे जैसा ही कोई और आम आदमी आकर आपसे चाट कर सकता है, बहले ही वो mobile phone बेच रहे हो आप, या कोई headphone बेच रहे हो, या कोई laptop बेच रहे हो, आपस में आप एक दूसरे से बात करके, वो purchase पूरा कर सकते हैं, तो यह consumer to consumer transaction हो गया, ऐसे कई सारे portals है, जो consumer to consumer काम करते हैं, जैसे nobroker.com है, nobroker.com, एक consumer जिसको घर भाड़े पर देना है, या बेचना है, उसे दूसरे consumer से connect करता है, जिसे कोई घर खरीतना है, या भाड़े पर लेना है, overlex quicker मैं आपको बता चुका हूँ, वो भी चीजों के लिए help करती है, तो ऐसे type का जब भी कोई transaction होता है, उसे कहते है consumer to consumer, अब मैं आपको दो और च management language में उसका सही use कैसे करे, उसके बारे में बस छोटी सी एक बात में आपको बताऊँगा, तो पहले हम B2G देखे, तो वो होता है business to government, so business to government transaction जो होता है, उसे कहते है B2G, अब इस transaction का अगर मैं आपको example दू, तो देखिए railways है, Indian army है, government के भी कई सारे departments है, उन्हें भी इसे चाहिए, stationary हो, furniture हो, office rent पर लेना हो, या कोई चीज खरीदनी हो, railway को कोई एक सामगरी की जर्वत हो, अपना railway network चलाने के लिए, तो बहुत बड़ा business होता है, government को supply करना चीजों का, बहुत बड़ा business होता है, अर्बो का business होता है, जब भी कोई business, जैसे वोई Infosys आ गई, या कोई और company आ गई, कह रही है कि मैं government को कोई service supply करूँगा, software supply करूँगा, तो वो business to government transaction होगा, अब इन terms का सही use कब कहा और कैसे होता है, अक्सर जब होता है, जब हम हमारा business model समझाते है, जैसे flipkart आके कहेगा, मेरा business model, एक side है business to consumer, कि मैं consumers को चीजे बेचूँगा, लेकिन मेरे जो sellers है, उनके साथ मेरा B2B transaction है, मैं उनके साथ a B2B relationship रखता हूँ, इसी तरह अगर मुझे कोई venture capitalist को जाके अपना business pitch करना है, कि मुझे इस चीज के लिए पैसे दे दीजिए, तो वो मैं समझाऊंगा कैसे अपने business को, कि मेरा business जो है, ये एक B2B business है, जहां मैं जाके इस प्रकार के business को कोई चीज बेचता हूँ, इसी तरह अगर मैं को B2C समझाना हो आपको, तो जो हम यहां कर रहे हैं, वो है B2C या C2C, मैं as a individual या मैं as a brand या business, आपको कोई चीज सिखा रहा हूँ as a individual, ये हो गया business to consumer, लेकिन अगर मैं आपकी company को आके कहता हूँ, कि मैं company में training करूँगा और आपके staff को कुछ चीजों के बारे में training दूँगा, तो वो B2B transaction होता, so B2B, B2C ये जो होता है, business models को अक्सर समझाने के लिए किया जाता है, कई बार newspaper में, magazines में भी, इसका use किया जाता है, कि ये एक B2B company है, ये एक B2B marketing company है, ये B2C marketing company है, और कई बार job post listings जो होते हैं, वो भी कहते हैं, कि हमें एक B2B marketer चाहिए, ये B2C marketer चाहिए, ये B2B salesperson चाहिए, तो ये जो होता है, आपको बताता है, कि काम का nature क्या होने वाला है, अगर आपने वो job लिया तो, तो इन बारे में आपका कोई सवाल हो, तो comments में पूछिए, ऐसे कोई और terms ह जो आपके समझ में नहीं आ रहे है, तो इंतजार किस बात का है, मैं अंकर अगरवाल आपका इंतजार करूँगा, comments box में